जय दामोदर भगवान जी की जय। फ्रेंड्स, आज हम आपको राई दामोदर भगवान जी की कार्तिक मास में हर रोज़ सुनी जाने वाली कहानी सुनाने वाले हैं। बहुत ही सुंदर राई दामोदर की कहानी। ध्यान से सुने पूरा कार्तिक मास, इस कहानी को अवश्य सुने। एक बार एक माँ बेटी थी, बेटी का नाम राई था। राई बहुत ही गुणवती और सुशील थी और भगवान श्री कृष्ण जी की बहुत बड़ी भक्त थी। एक दिन भगवान श्री कृष्ण जी बेर बेचने के लिए आए और राई ने अपनी माँ से जिद की, मुझे भी बेर लेने हैं। माँ कहने लगी, बेटे मेरे पास पैसे नहीं हैं, ये बाजरा है, बाजरा ले जा और इससे बेर ले आ। लड़की बाजरा लेकर बेर बेचने वाले के पास भागी भागी गई। बेर बेचने वाले ने उसमें फूंक मारी। फूंक मारने के कारण कुछ भूसा उड़कर लड़की की आंख में चला गया। लड़की की आंख खुले ना। माँ परेशान, भगवान श्री कृष्ण जी वैद्य का रूप धर के आए और माँ ने उस वैद्य से अपनी बेटी की आंख से फूस निकालने के लिए कहा। भगवान जी ने फूंक मारी, उसकी आंख ठीक हो गई, लेकिन इसके बदले वैद्य ने कहा कि मैं तेरी लड़की से विवाह करूँगा। वो लड़की की माँ मान गई और विवाह की तैयारी करने लगी। विवाह का दिन एकादशी का रखा गया। माँ सुनार के पास बिछुए और नथ बनवाने के लिए गई तो सुनार ने मना कर दिया कि भगवान जी की शादी है, हमें तो उसके लिए सामान बनाना है। हलवाई के पास गई तो हलवाई ने मना कर दिया। दर्जी के पास गई तो दर्जी ने भी कपड़े सिलने से मना कर दिया। लड़की की माँ परेशान। भगवान जी ने सभी तरह के सामान लड़की के घर पहुंचा दिए और एकादशी के दिन राई दामोदर भगवान जी की शादी हो गई। दामोदर भगवान राई को लेकर महलों में गए। राई महलों में बहुत सुखपूर्वक रहने लगी। सावन का महीना आया। राई ने कहा, मैं अपने पीहर जाऊंगी और सावन का महीना वहीं पर बिताऊंगी। भगवान जी राई को उसके पीहर छोड़ आए और तब भगवान जी ने सोचा, सावन का त्योहार हमें देना चाहिए, इसीलिए भगवान जी ने दो हंसों के जोड़े को बुलाया। हंसों के जोड़े को बहुत सुंदर सुंदर जरी की साड़ी, गोटा जड़ी चुनरी दी, पांच गट्टे सोने के दिए। उधर राधा रुक्मण ने दो हंसों के जोड़े को अपने महल में बुलाया और कहा, अभी तुम मत जाओ, पहले कुछ दाना चुग लो। हंसों का जोड़ा दाना चुगने में लग गया और राधा रुक्मण ने राई के लिए भेजे गए सारे सामान को बदल दिया। उसमें फटे पुराने कपड़े रख दिए और पांच कांटे रख दिए। हंसों का जोड़ा वह सारा सामान राई के घर लेकर पहुंचा। राई खुशी से नाचने लगी। जैसे ही उसने सामान खोलकर देखा तो उसके हाथों में वो पांचों कांटे चुभ गए उंगलियों में। वह बहुत ही दुखी हुई। राई जब अपने महलों में आई, भगवान जी से बोले ना, दूर दूर रहे। भगवान जी समझ नहीं पाए कि क्या कारण है राई नहीं बोल रही। लेकिन भगवान जी राई के यहाँ हर रोज भोजन करने जाते। राई भगवान जी को दही का भोजन ज़रूर कराती। एक दिन भगवान जी ने बिल्ली बनकर सारी दही खा ली और दही बेचने वाली का रूप धर कर आई। तब राई ने कहा, ए दही वाली, मुझे थोड़ी सी दही दे दे। दही के बेचने वाले के भेष में भगवान श्री कृष्ण खुद थे, लेकिन राई कुछ बोले ना। लेकिन बहुत समझाने के बाद जब राई ने सारी बात बता दी, कैसे दो हंसों के जोड़े के हाथ कांटे भिजवाए गए और वो कांटे उसके हाथ में चुभ गए, तब भगवान श्री कृष्ण जी ने दोनों हंसों को बुलाया और पूछा, क्या तुम कहीं पर रुके थे? तब हंसों ने कहा, हाँ, हम राधा रुक्मण के महलों में रुके थे।
तब भगवान जी ने राधा रुक्मण से इस बारे में बात की। तब उन्होंने सब कुछ सच सच बता दिया कि हाँ, हमने ही कांटे रखे थे। तब उन्होंने इसका कारण पूछा तो उन्होंने कहा कि आप हमारे यहाँ पधारते ही नहीं, आपको अपने यहाँ बुलाने के लिए ही हमने ऐसा किया है। तब और उन्होंने भगवान जी से माफ़ी मांगी। तब राधा दामोदर भगवान जी ने, राई दामोदर भगवान जी ने अपनी राई को पूरा कार्तिक का मास दिया कि पूरा कार्तिक में जो भी राई दामोदर भगवान जी की कहानी सुनेगा उसकी सभी मनोकामना पूर्ण होंगी। तो पूरा कार्तिक का महीना राई दामोदर भगवान जी की कहानी अवश्य सुननी चाहिए। बोलिए राई दामोदर भगवान जी की जय। मित्रों, अगर आपको राई दामोदर भगवान जी की यह कहानी अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक एंड कमेंट भी करें। कमेंट बॉक्स में जय राई दामोदर भगवान अवश्य लिखें।